हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके ही चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया वर्सेस पाकिस्तान के बीच जो यहाँ पे वर्ल्ड कप का मैच होने वाला है। इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी एज ऑलवेज आपके लिए। इस वीडियो में आपके साथ स्मॉल लीग की टीम प्लस grand league की चार team plus weather news plus pitch report, कौन सी टीम स्ट्रांग रही, कौन सी वीक रहेगी, इन्वेस्टमेंट कैसे करनी है और बाई की पिक्स आपके साथ शेयर करेंगे। तो उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत जरूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पे नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा। सेम नेम से हमारा टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है, पर आपको हमारे टेलीग्राम की जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है, आपको करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको आपको ज्वाइन कर लेना था। इस प्रोसेस के थ्रू आपको हमारे टेलीग्राम के रियल और ओरिजिनल चैनल के साथ जुड़ जाना है, क्योंकि Fantasy Doctor के नाम से आपको टेलीग्राम पे बहुत सारे फेक चैनल मिल सकते हैं। तो रियल और ओरिजिनल जो टेलीग्राम चैनल से जुड़ने का सिर्फ एक ही तरीका है, आप लिंक का यूज़ करना जो वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में आपको दिया हुआ है। अब आते हैं वीडियो के मेन पार्ट पे। तो लिंक का ध्यान से यूज़ कर लेना, वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में दिया है टेलीग्राम से जुड़ने के लिए, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए रहने वाला है। वेन्यू जो रहेगा, आपको मैं एक तो सबसे बड़ी बात है कि टेलीग्राम जब ज्वाइन करोगे, जो नए हैं इनको नहीं पता, आपको मैं एक ऐसी ऐप बताऊंगा जहाँ पे आपको ना टीडीएस देना ना जीएसटी देना, तो आप डेफिनेटली टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करना, बहुत अच्छी सेविंग हो सकती है आपकी। वेन्यू जो है वो यहाँ पे एम चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलुरु में मैच आने वाला है। वेदर जो है वो क्लियर है और मेरे अकॉर्डिंग I think अभी तक इस ग्राउंड पे अभी तक एक भी मैच हुआ नहीं है इस वर्ल्ड कप में। और आईपीएल में आपने काफ़ी सारे मैचेस ग्राउंड पे होते हुए देखेंगे। चिन्नास्वामी आपको हमेशा एक चिन्नास्वामी से एक चीज़ याद आती है कि आरसीबी और आरसीबी को पता है कि बहुत फेवरेट ग्राउंड है, बैटिंग ग्राउंड रहता है, यहाँ पे शॉर्ट शॉर्ट बाउंड्रीज है। इन्वेस्टमेंट बोलूंगा अपने अकॉर्डिंग करके चलना है, एज your wish, medium कर सकते हो। टीम देखो आप किसी को अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते, ऑस्ट्रेलिया पाकिस्तान दोनों इक्वल है, क्योंकि जिस तरीके से बड़ी टीम को छोटी टीम हरा रही है, आप किसी को अंडर एस्टिमेट इस टूर्नामेंट में नहीं कर सकते। तो मुझे लगता है दोनों में से कोई भी टीम मैच विन कर सकती है जो अच्छा खेलेगी। फॉर्मेट यहाँ पे वनडे का है, एक्सपेक्टेड इसको यहाँ पे जो है वो दो सौ पैंसठ है। बाकी अगर बात किया तो पिच रिपोर्ट ये है कि ट्रेडिशनली जो ये पिच है ना, बैटिंग पिच मानी जाती है यहाँ की, और यहाँ पे जो फास्ट बॉलर्स है ना उनको सपोर्ट ज़्यादा मिलता है, उसको मैं आगे प्रूव भी करूंगा। और जो बाउंड्रीज है वो यहाँ पे छोटी भी है, जिसके कारण बैट्समैन को बड़ा फायदा मिलता है। कई बार मिस टाइम भी होता है, छक्का हो जाता है। तो स्पिन के लिए उतनी यहाँ पे परचेज है, उतनी हेल्प नहीं है जितना यहाँ पे फास्ट बॉलर्स के लिए रहती है। इन्वेस्टमेंट अगर बात किया तो यहाँ पे सिक्सटी फोर्टी मतलब सेवन प्लस फोर वाला कॉम्बिनेशन है ओल्ड रूल का, उसमें मेरी इन्वेस्टमेंट सिक्सटी परसेंट रहेगी और टेन प्लस वन वाले कॉम्बिनेशन में जो इन्वेस्टमेंट है मेरी फोर्टी परसेंट रहने वाली है। तो ये मेरा कॉम्बिनेशन इन्वेस्टमेंट रहेगी, मैं आपको इन्वेस्टमेंट पैटर्न बता दिया है। बाई की जो पिक रहेगी मेरे अकॉर्डिंग, अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बॉलिंग करती है तो यहाँ पे जैम्पा, हेजलवुड और स्टार्क, देखो ये तीन मेरे रहने वाले बाई के पिक। अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बॉलिंग करती है, जैम्पा, हेजलवुड, स्टार्क और इमामुल हक को सेल कर देना, चाहे ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करे चाहे बाद में, तो इसलिए ध्यान रख के चलना। बाकी अगर ऑस्ट्रेलिया पे पहले बैटिंग करती है तो मैं यहाँ पे डेफिनेटली स्टार्क, अफरीदी, हसन अली, शादाब खान, जैम्पा और रॉफ, ये छह प्लेयर बाय कर सकते हो। तो ये मेरा रहेगा एटलीस्ट दस क्वांटिटी करना, बाकी उसके ऊपर आपकी ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना कर सकते हो। अब से आपके बारे में पता कि बाय और सेल होता है क्या, जब आप आई बटन पे ऊपर वीडियो डाल दूंगा इसमें पता चल जाएगा आपको बाय और सेल है क्या। दूसरा आपको यहाँ पे ना तो टीडीएस देने की जरूरत पड़ेगी ना जीएसटी, तो आपका बहुत सेविंग भी रहने वाला। बाकी आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करोगे इस ऐप का आपको डेफिनेटली यहाँ पे आपको लिंक भी मिल जाएगा और रेफर कोड आपके लिए वही सेम एज ऑलवेज रहेगा, doctor D O C T O R. Free का बोनस मिल जाएगा हमारे दूसरा हमारी Fantasy Doctor की फैमिली में ऐड हो जाओगे। बाकी अगर बात की है यहाँ पे टाइमिंग जो है दो बजे रहने वाली है। टीम कौन सी जीतेगी यहाँ पे, जो सॉरी जो टॉस जीतने वाली टीम क्या डिसाइड करेगी, डेफिनेटली डे नाइट मैच है तो नाइट के टाइम में यहाँ पे ड्यू पड़ सकती है और यहाँ पे उसके कारण मुझे लगता है जो टीम पहले टॉस जीतेगी वो पहले बॉलिंग करना चाहेगी, ताकि नाइट में यहाँ पे अगर आप देखोगे तो सेकंड बैटिंग करते हुए बैटिंग टीम को एडवांटेज भी थोड़ा ज़्यादा रहा है। तेईस मैचेस यहाँ पे जो रहे वो यहाँ पे बैटिंग फर्स्ट करने टीम ने किया, सेकंड मैच सॉरी यहाँ पे तेईस मैचेस टोटल ओवर ओवर है ऑल ओवर हुए। दस में बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने मैच जीते हैं और सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने बारह मैचेस जीते हैं। तो ओवरऑल देखोगे तो यहाँ पे बैटिंग सेकंड करने वाली टीम का एडवांटेज है, इसलिए टीम टॉस जीत के पहले बॉलिंग भी करना चाहिए। एक तो यहाँ पे बैटिंग सेकंड करते हुए फायदा भी है और दूसरा यहाँ पे इंपैक्ट ड्यू का भी रहेगा। विंटर टाइम आने वाला है तो डेफिनेटली यहाँ पे ड्यू भी गिरेगी, तो बाद में डेफिनेटली बॉलिंग टीम को थोड़ा डिसएडवांटेज भी रहता है बॉलिंग करने में। बाद में एक भी टाई नहीं हुआ है, एक टाई टाई हुआ है। बाकी अगर बात की यहाँ पे एवरेज स्कोर जो है वो टू सिक्सटी फाइव रहेगा। अगर 23 मैच इस ग्राउंड पे खेले गए जिसमें अगर आप देखोगे सबसे ज़्यादा 200 से 250 के बीच में स्कोर बना नाइन टाइम्स और उसके बाद बना है 300 के ऊपर आठ बार। तो इससे पता चलता है कि अगर 24 में से आठ बार वन थर्ड टाइम यहाँ पे 300 के ऊपर स्कोर बनता है, इसलिए बैटिंग फ्रेंडली पिच है। 200 के नीचे सिर्फ दो बार बना है, ढाई सौ से तीन सौ के बीच में चार बार। तो ध्यान रख के चलना, बैटिंग फ्रेंडली पिच है। हाईएस्ट स्कोर ग्राउंड पे जो अभी तक रहा है वो तीन सौ तिरासी पे छः इंडिया ने करा है। लोएस्ट भी इंडिया का एक सौ अड़सठ, हाईएस्ट रन चेस ग्राउंड पे जो तीन सौ उनतीस पे सात आयरलैंड। याद होगा आपको 2011 का वर्ल्ड कप जब इंग्लैंड के अगेंस्ट आयरलैंड ने चेस करा था वो यही ग्राउंड था। एवरेज रन पर विकेट है यहाँ पे छत्तीस रन पे जाके एक विकेट, मतलब हर विकेट पे गिरने पे छत्तीस रन बनते हैं, तो यहाँ पे एक अच्छी है कि अगर आप मानोगे दस विकेट गिरते हैं तो दस से इंटू कर दो तीन सौ साठ एवरेज निकल के आती है। फिर एवरेज रन पर ओवर मतलब हर ओवर में कितने रन बनते हैं, अगर पचास ओवर होते तो हर ओवर में अगर फाइव पॉइंट फाइव के बनेंगे तो ऑलमोस्ट तीन सौ के आसपास स्कोर जाएगा। तो इस तरीके की एवरेज निकलेगी। और बाउंड्रीज जो है यहाँ पे वो स्क्वायर बाउंड्रीज हो गई। सॉरी यहाँ पे ये लास्ट मैच का आई थिंक यहाँ पे स्क्वायर बाउंड्रीज यहाँ पे आ, ये एडिट नहीं करा, सॉरी यहाँ पे एक चीज देख लेना, यहाँ पे जो बाउंड्रीज है वो सिक्सटी मीटर के अराउंड या फिर इससे थोड़ी सी सिक्सटी सिक्सटी फाइव मीटर के आसपास रहने वाली है, क्योंकि बाउंड्रीज यहाँ पे ज़्यादा बड़ी नजर नहीं आती चिन्नास्वामी में। बाकी हाईएस्ट इंडिविजुअल स्कोर जो इस ग्राउंड पे रहेगा वो यहाँ पे रोहित शर्मा ने किया था दो सौ नौ ऑस्ट्रेलिया अगेंस्ट। और बेस्ट बॉलिंग इनिंग पर इनिंग में जो है यहाँ पे ध्यान सरप्राइज है ये चीज़ कि वैसे स्पिनर्स के लिए हेल्प नहीं है, बट इकतीस से पाँच युवराज सिंह का यहाँ पे स्पिन का अगर किसी ने सबसे बढ़िया बॉलिंग करी एक इनिंग में तो युवराज सिंह ने करी है इकतीस से पाँच। मोस्ट रन इस ग्राउंड पे अभी तक मारे सचिन तेंदुलकर ने यहाँ पे पाँच में पाँच सौ पाँच सौ चौंतीस, रोहित शर्मा के चार में चार सौ सैंतीस। मोस्ट विकेट इस ग्राउंड पे लिए जहीर खान ने जो कि इंडिया के लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर अभी तक के one of the best fast bowler India की हिस्ट्री में, आठ मैच में चौदह विकेट्स।
अब सबसे फैक्ट बात यह है कि अगर दस अगर देखोगे टॉप फाइव विकेट टेकर इस ग्राउंड में टॉप फाइव विकेट टेकर की लिस्ट निकालोगे तो उसमें टॉप फाइव ना जो है वो फास्ट बॉलर है सारे के सारे। तो इसलिए बोला स्पिनर्स के लिए उतनी परचेज है, उतनी हेल्प नहीं है इस ग्राउंड पे, सारे के सारे फास्ट बॉलर को यहाँ पे हेल्प मिली अभी तक। पंट पे की है कि मुझे लगता है कि स्टार्क और शाहीन अफरीदी दोनों अगर लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर है, आज की डेट में बोलोगे लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर के टॉप लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर है, तो डेफिनेटली मुझे लगता है दोनों टीम के स्ट्राइक मतलब दोनों जो सामने बैटिंग कर रहे होंगे उनकी टीम के विकेट गिरेंगे पावर प्ले में, क्योंकि दोनों लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर मुझे लगता है कि थोड़ा अटैकिंग करते हैं और यॉर्कर इन, इन स्विंगिंग यॉर्कर जो आते हैं उसके कारण विकेट निकालते हैं, और राइट हैंड बैट्समैन को खासकर से काफ़ी दिक्कत होगी। बाकी पॉसिबल प्लेइंग इलेवन जो रहेगी अब ऑस्ट्रेलिया की वो यह तीन मैच खेले, दो जीते हैं, दो हारे हैं, एक दो हारे हैं, एक जीते हैं, पहले में वन नाइनटी फिर एक सौ सतहत्तर, फिर दो सौ पंद्रह। थोड़ा बैटिंग में स्ट्रगल कर रही है ऑस्ट्रेलियन टीम, बट इस पिच में तो वो लगता है कि थोड़ा ऑस्ट्रेलिया फ़ायदा उठाना चाहिए क्योंकि बैटिंग पिच है और ऐसे पिचेस पर ऑस्ट्रेलिया खेलना पसंद भी है। मिचेल मार्श बावन सात और जीरो, ये परफॉर्मेंस है लास्ट तीन मैच की। लास्ट में तो अच्छे टच में नजर आया था मिचेल मार्श, उससे पहले अच्छी फॉर्म में था अफ्रीका अगेंस्ट टी ट्वेंटी सीरीज में ninety two, seventy nine, one day में नाइन्टी सिक्स। तो ओवर ओवर देखा जाए तो मिचेल मार्श एक अच्छी फॉर्म में रहता है, इंडिया अगेंस्ट नाइन्टी सिक्स भी स्कोर किया था, तो डेफिनेटली और इंपॉर्टेंट बनेगा आपके लिए, इसलिए टीम में लेके जाना है। बाकी अगर बात की जाए और दूसरा एक कोई खतरा जो है वो शाहीन अफरीदी है, क्योंकि शाहीन अफरीदी की जो बॉल है वो इन स्विंगिंग यॉर्कर आती है और राइट हैंड बैट्समैन है, तो मुझे लगता है कि अगर मार्श को जल्दी कोई आउट करेगा तो शाहीन अफरीदी है। बाकी है डेविड वार्नर, डेफिनेटली अभी तक बल्ला में शांत रहा, इकतालीस तेरह ग्यारह, बट आप इग्नोर नहीं कर सकते, मोस्ट मतलब जो टीम के लिए बहुत नीडेड मैच है, मोस्ट इंपॉर्टेंट मैच आता है, वहाँ पे वार्नर अच्छा करता है और डेफिनेटली वर्ल्ड क्लास प्लेयर है। इंडिया से पहले इंडिया के अगेंस्ट वनडे सीरीज में तीन बैक टू बैक फिफ्टी की थी, तो मैं टीम में जरूर लेके जाऊंगा। दूसरा लेफ्ट हैंड बैट्समैन है तो शायद उतना थ्रेट भी ना रहे अफरीदी का। बाकी स्मिथ थोड़ा स्ट्रगल कर रहा है बट वर्ल्ड क्लास प्लेयर है, ऐसे प्लेयरों को जरूरत होती है सिर्फ एक कुछ शॉट्स की, कुछ अच्छी इनिंग्स की, तो मुझे लगता है कि यहाँ पे वार्नर स्मिथ एक अच्छा रोल प्ले कर सकते हैं इस मैच में। बाकी यहाँ पे है Marnus Labuschagne, right hand batsman, और ये ऐसा प्लेयर है थोड़ा स्लो खेलता है, ऐसा बॉलर है कि चालीस बॉलों में पच्चीस रन, बीस रन, साठ बॉलों में चालीस से पैंतालीस रन करने वाला प्लेयर है। थोड़ा स्लो खेलता है बट अच्छा प्लेयर है, एक दो विकेट गिरेंगे जल्दी तो काम आएगा। खासकर से ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करे ज़्यादा कंसीडर कर सकते हो, मिडिल ऑर्डर को संभाल सकता है। जॉश इंग्लिश के बारे में अगर बात करें, राइट हैंड बैट्समैन है, विकेट कीपर है। एलेक्स कैरी पहले मैच में इंडिया अगेंस्ट जीरो पे आउट, उसके बाद सेकंड मैच में अफ्रीका अगेंस्ट पाँच पे आउट हो गया था जॉश इंग्लिश, बट उसके बाद लास्ट मैच में बहुत अच्छी इनिंग खेली जो कि बहुत ऐसे सिचुएशन पे आई थी इनिंग जो कि बहुत नीडेड थी, क्योंकि वहाँ पे तीन विकेट ऑस्ट्रेलिया गिर गए थे। वहाँ पे इंग्लिश ने ऐसी नहीं है कि सिंगल डबल करके इनिंग खेली और काफ़ी अटैकिंग क्रिकेट खेला था वहाँ पे। तो कंटिन्यू रखेगा अपनी प्लेस को और मिनी grand league grand league में जरूर ट्राई कर लेना। मैक्सवेल को मैं इसलिए लेना इंपॉर्टेंट समझता हूँ, एक तो ये बैंगलोर के लिए खेला इस पिच से काफ़ी मतलब एक इसको यूज टू हो चुका है और इसको काफ़ी पिच के बारे में पता है कि क्या से पिच पे कहाँ हेल्प मिलने वाली है। और दूसरा एक टीम के लिए ऐसा नहीं है कि पार्ट टाइमर है, अपने आठ से दस ओवर ही पूरे कर रहा है। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं ध्यान रख के चलना कि यहाँ पे आपको पता है कि इनकी टीम में तीन दो लेफ्ट हैंड बैट्समैन भी, एक इमाम हो गया, शॉ शकील हो गया तो कहीं ना कहीं मिडिल ओवर में भी अच्छा करेगा, कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए बेस्ट ऑप्शन है यहाँ पे ग्लैन मैक्सवेल। तो लास्ट में बैटिंग से भी थोड़ा अच्छे टच में नजर आया। मार्कस स्टोइनिस के बारे में एक ही चीज बोलूंगा आपके लिए, इसलिए इंपॉर्टेंट बन सकता है grand league में, क्योंकि देखो किसी का ध्यान है इस पिच पे, स्टोइनिस भी आरसीबी के लिए खेल चुका है और उसको काफी एक्सपीरियंस है। हो सकता है कि इस पिच पे स्पिनर्स के लिए उतना हो तो क्या पता मैक्सवेल के थोड़े ओवर कम हो के यहाँ पे स्टोइनिस करते हुए नजर आए। Grand league mini grand league में ट्राई करना, पंट पिक बनेगा। और यहाँ पे है पैट कमिंस, अच्छा बॉलर जरूर है, डेफिनेटली अच्छा कर भी रहा है, कैप्टन भी है, बट अभी उतने भी प्राइम टच में नजर नहीं आया जो पैट कमिंस को हम जानते हैं टेस्ट मैच में ज़्यादा, वो वाला प्राइम पैट कमिंस हमें नजर आया नहीं है। बट देखा जाए तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं कैप्टन है और बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट कर लेता है, इसलिए कंसीडर कर सकते हैं। बट स्टार्क, हेजलवुड, जंपा मेरे टॉप तीन पिक रहेंगे, इनको हम बिल्कुल मिस नहीं करने वाला, क्योंकि हेजलवुड एक ऐसा बॉलर है जिसको जब भी मैं टीम से मिस करता हूँ ये विकेट निकालता है, जिसको जब भी टीम में लूंगा विकेट नहीं लेता। बट इसको मैं मिस नहीं करना चाहता हूँ क्योंकि इसके बाद जो लाइन और लेंथ है, बाउंस है, इस पिच पे हेल्प मिल सकती है। ये भी आरसीबी के लिए खेलता है तो काफ़ी एक्सपीरियंस इस पिच पे हो चुका है। और स्टार्क के बारे में बोलूँगा कि एक टाइम पे ऑस्ट्रेलिया आरसीबी के लिए खेलता था आईपीएल में, तो यहाँ पे एक पिच का भी यूज टू है और यहाँ पे इस पिच पे अच्छी बॉलिंग कर सकता है। तो स्टार्क को मैं वैसे मिस नहीं करता क्योंकि भाई वर्ल्ड क्लास बॉलर है। जैम्पा डेफिनेटली मिडिल ओवर में भले ही पिच पे स्पिन के लिए कुछ ना हो, बट ये जैम्पा एक ऐसा बॉलर है भले ही पिच में स्पिन ना हो, बट फिर भी इसकी जो बॉल ड्रिफ्ट होती है यहाँ पे टॉप स्पिन, तो कहीं ना कहीं इसकी बॉल स्लाइड होती है, तेजी से अंदर आती है और कहीं ना कहीं उसका एक फायदा मिलता है। अगर चारों में से किसी तीन को लेना हो, मैं इन तीनों को लूंगा, कमिंस आपके ऊपर ऑप्शन है। ये अभी तक कमिंस को जब भी मैंने लिया उतना कोई खास कंट्रीब्यूशन कमिंस का रहा नहीं है। डेथ ओवर्स में वही आपको स्टार्क, कमिंस और हेजलवुड बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे। बेंच में यहाँ पे हीड अभी इंजरी, एबट का कोई चांस नजर नहीं आता, कैरी का तो अब कोई चांस ही नहीं है क्योंकि इंग्लिश ने अच्छी इनिंग खेल ली। ग्रीन और स्टोइनिस में से कोई खेलेगा, मुझे लगता है ग्रीन के साथ जाएगी नहीं टीम, स्टोइनिस के साथ जाएगी। इंपॉर्टेंट देखो वैसे मार्च में, बट मुझे लगता है शाहीन अफरीदी थ्रेट है तो मैं अफरीदी के चक्कर में नहीं ले रहा, बाकी इन दोनों को लूंगा। मानस लैबुशेन अच्छा ऑप्शन हो सकता है आपके लिए grand league में इंग्लिश। बाकी मैक्सवेल और मैक्सवेल को स्मॉल लीग में लेना है, grand league की बहुत रिस्की टीम में लेना है, और खासकर से ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करे उस केस में स्टोइनिस को, और इन तीनों को मैं जरूर लूंगा। बाकी कमिंस आपके ऑप्शन है, जैम्पा या कमिंस में से किसी एक को लेना। पाकिस्तान के बारे में बात किया तो पॉसिबल प्लेइंग इलेवन जो रहेगी वो ये है, चार मैच खेल चुके, तीन मैच खेले, तीन में से दो जीतते हैं, एक हारे हैं, दो प्रैक्टिस मैच हुए थे वो भी हार गए थे। बाकी इमाम उल हक ओपनिंग करता नजर आएगा, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, छत्तीस बारह पंद्रह, थोड़ा स्ट्रगल कर रहा है, प्रैक्टिस मैच भी अच्छी फॉर्म में नजर नहीं आया था। दूसरा बात की जाए तो यहाँ पे रैंकिंग थोड़ी ऊपर नीचे हो गई तो एडजस्ट कर लेना, सिक्स सेवन नंबर पे होगा। और इससे पहले अगर आपको पता हो तो एक सीरीज हुई थी उसमें थोड़ी अच्छी फॉर्म में था यहाँ पे इमाम उल हक, सॉरी एशिया कप में ये कुछ इनिंग खेली थी नाइन्टी वन सिक्सटी वन की, तो बढ़िया टेक्निकल है। बट सामने अगर हेजलवुड और स्टार्क और ये हो तो फिर भाई मुझे लगता है कि इमाम इतना देर टिक पाएगा बहुत मुश्किल है। प्लस अगर ज़्यादा ही टिक गया तो मैक्सवेल है, तो अब्दुल्ला शफीक तो ग्राइंडिंग में ट्राई करना, अच्छा प्लेयर है, पहले मैच में आते ही सेंचुरी जरूर करी हो, बट जिस तरीके से स्टार्क और हेजलवुड है मैं इग्नोर कर रहा हूँ, आप ले सकते हो इन दोनों को, ध्यान रख के चलना। मैं हेजलवुड स्टार्क के चक्कर में इन दोनों को थोड़ा मिस कर रहा हूँ। बाबर आजम डेफिनेटली उतनी अच्छी फॉर्म में नजर नहीं आया, बट वर्ल्ड क्लास प्लेयर है, कैप्टन है टीम का, मिस नहीं कर सकते, नंबर वन ओडीआई बैट्समैन है तो लेके जाना पड़ेगा। रिजवान सबसे बढ़िया फॉर्म है तो मिस मत करना इन दोनों को बिल्कुल भी। वाइस कैप्टन अगर इनकी टीम से किसी को करना है तो एक रिजवान अच्छा ऑप्शन है, एक शादाब खान और तीसरा यहाँ पे शाहीन अफरीदी है। तीन वाइस कैप्टनसी के बेस्ट ऑप्शन है। आजम को मैं शायद वाइस कैप्टन ना करूँ। सऊद शकील के बारे में अगर बात किया है तो grand league की पिक बनेगा क्योंकि मिडिल ऑर्डर में खेलेगा, सिंगल डबल करके एक अच्छी इनिंग बिल्ड कर सकता है अगर जल्दी विकेट गिरते हैं। इफ्तिकार के बारे में एक ही चीज़ बोलूँगा कि जब एक्सपेक्टेशन नहीं होगी तभी टीम के लिए अच्छा कर सकता है और एक फिनिशर का रोल प्ले करता है, जरूरत पड़ने पे part time off spin bowling भी कर लेता है, तो ये भी थोड़ा grand league की टाइप बनेगा। शायद आपको भले ही इग्नोर कर दो, बट आपको पता है कि ऑस्ट्रेलियन जो बैट्समैन है वो स्पिनर्स के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं और भले ही इस टूर्नामेंट आई पे मतलब इस वर्ल्ड कप में शादाब खान को इतना रेट नहीं करा, बट इस मैच में हमारे गेम चेंजर बन सकता है, इसलिए मैं जरूर लेके जाऊंगा। अपने दस ओवर पूरे करेगा, साथ ही बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट करते हुए नजर आएगा, जो कि अभी तक खास कंट्रीब्यूशन रहा नहीं है शादाब का। Nawaz mini grand league batting bowling दोनों से कंट्रीब्यूट करेगा, left arm orthodox spin bowler. Afridi और रऊफ और हसन अली में से मैं डेफिनेटली रऊफ और अफरीदी के साथ ही जाऊंगा और हसन अली आपके ऊपर डिपेंड करता है, और खासकर से हसन अली को तभी ट्राई करना अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करे, क्योंकि हसन अली पूरे दस ओवर करेगा, प्लस सबसे बढ़िया बैटिंग करता है इन तीनों में हसन अली। अफरीदी को मैं जरूर लूंगा, पावर प्ले में एक दो विकेट निकाल सकता है। रऊफ के पास जो middle order wicket taking capability capability है वो बहुत अच्छी है। एशिया कप में अच्छा रहा था, प्लस स्टार्टिंग के दो मैच में अच्छा रहा, बट रोहित शर्मा ने सब ख़राब कर दिया इसका फुल शॉट मार मार के। तो डेफिनेटली मैं रऊफ को बोलूँगा कि आप लेके जाऊँगा, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की टीम शायद थोड़ा स्ट्रगल करे तो यहाँ पे रऊफ फायर हो सकता है। डेथ ओवर्स में आपको तीन बॉलर अफरीदी, रऊफ और अली बॉलिंग करते रहेंगे। जमान की कोई जगह नहीं बन पाई क्योंकि शफीक अच्छी फॉर्म में है, जमान खान की भी जगह नहीं खेलेगा तो कभी हसन अली की जगह, बट हसन अली भी ठीक ठाक कर रहा है। आगा सलमान का कोई चांस नहीं, सऊद शकील अच्छा कर रहा है। उसामा मीर इस पिच स्पिन फ्रेंडली है नहीं, तो यहाँ पे वैसे ही चांस नहीं बनेगा। मोहम्मद हारिस मुझे नहीं लगता कोई चांस बन पाएगा। मोहम्मद वसीम जूनियर, अबरार जो है स्पिन बॉलर है, बट पिच में स्पिन के लिए हेल्प नहीं है, तो इसलिए कोई चांस नहीं है। इंपॉर्टेंट मुझे लगता है टीम सेम प्लेइंग इलेवन से जाएगी। इंपॉर्टेंट दोनों में से किसी क्या लगता है, बट मैं दोनों को ड्रॉप कर रहा हूँ। आजम और रिजवान के साथ जाऊँगा, शादाब के साथ जाऊँगा, इन दोनों के साथ जाऊँगा। फिलहाल मैं आपको स्मॉल लीग की टीम प्लस grand league की चार टीम दे रहा हूँ, सेम टीम को किसी भी ऐप पे लगा सकते हो। मैं आपको अब टेन प्लस वन वाले कॉम्बिनेशन के अकॉर्डिंग और यहाँ पे सेवन प्लस फोर वाले कॉम्बिनेशन के अकॉर्डिंग टीम देने वाला हूँ। देखो ये टेन सेवन प्लस फोर वाला कॉम्बिनेशन जिसमें एक टीम के मैक्सिमम आप सात प्लेयर ले सकते हो, दूसरी टीम के मिनिमम चार लेने होते हैं, तीन बैट्समैन मिनिमम पिक करने होते हैं, तीन बॉलर मिनिमम पिक करने होते हैं। तो मैं यहाँ पे रिजवान के साथ जाऊँगा क्योंकि इंग्लिश भले ही अच्छा हो बट रिजवान की जो फॉर्म है इसको इग्नोर नहीं कर सकते, ध्यान रख के चलना। और आप इंग्लिश को मिनी grand league में ट्राई करना, हैरिस और यहाँ पे कैरी नहीं खेलेंगे। आजम, वार्नर और स्मिथ तीनों को लिया, आप यहाँ पे चाहो तो वार्नर की जगह मार्श के साथ जा सकते हो, इमाम और यहाँ पे एक अच्छा ऑप्शन और है यहाँ पे, लाबुशेन को ट्राई कर सकते हो स्मिथ की जगह, but Smith world class player है इसलिए मैं ड्रॉप नहीं कर रहा। लाबुशेन के साथ देखते हो अच्छा कर सकते हैं मिडिल ओवर में, सिंगल डबल करके इनिंग्स को बिल्ड करेगा। और शफीक और इमाम में से आप मैं grand league, mini grand league के लिए रिकमेंड करूँगा। मैक्सवेल को लिया है यहाँ पे, शादाब को लिया है। आपका एक अच्छा ऑप्शन और यहाँ पे हो सकता है वो रहेगा यहाँ पे Stoinis mini grand league grand league के लिए, नवाज grand league के लिए, इफ्तिकार बहुत रिस्की टीम में ही ट्राई करना, बाकी स्मॉल लीग के लिए इतना सेफ नहीं है। बाकी मैंने यहाँ पे लिया है शाहीन अफरीदी को, स्टार्क को, हेजलवुड को, रॉफ को और जैम्पा को। यहाँ पे एक अच्छा ऑप्शन और अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करे उस केस में मैं जैम्पा को ड्रॉप करके यहाँ पे अली के साथ जा सकता हूँ। एक और अच्छा ऑप्शन है हेजलवुड की जगह पैट कमिंस कर सकता हूँ, क्योंकि पैट कमिंस थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर लेता है। बट अगर बॉलिंग में वनडे में क्वालिटी के बारे में बात करें तो हेजलवुड काफ़ी आ गया लाइन और लेंथ के मामले में। तो ये मेरी टीम है। कैप्टन जो मेरा रहेगा वो है मेरा मैक्सवेल, वाइस कैप्टन मेरा यहाँ पे स्टार्क रहेगा, या फिर आप यहाँ पे बाबर को कर सकते हो। रिजवान एक अच्छा ऑप्शन है, शदाब एक अच्छा ऑप्शन है। तो ये कुछ ऑप्शन आपके लिए बन जाएंगे। देखो फिलहाल टेन प्लस वाले कॉम्बिनेशन में मैंने भी टीम सेम बनाई है। यहाँ पे आप चाहो तो एक टीम के मैक्सिमम दस प्लेयर ले सकते हो, बट मैंने यहाँ पे सेम टीम अभी फिलहाल क्रिएट करी है, मुझे कोई ज़्यादा चेंज लगा नहीं। तो बाकी जो फाइनल टीम होगी वो मैं दे दूंगा आपको। बाकी अगर बात करें तो न्यू रूल जो ड्रीम ऐप की टीम रहेगी वो भी मेरे बिल्कुल सेम टेन प्लस वाले कॉम्बिनेशन के अकॉर्डिंग रहने वाली है। ये मेरी grand league की टीम वन हो जाएगी, ये grand league की टीम टू हो जाएगी आपके लिए, ये grand league की टीम थ्री हो जाएगी आपके लिए, ये grand league की टीम फोर। बाकी जो फाइनल टीम होगी मैं वो आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे आपको दे दूंगा, तो टेलीग्राम चैनल ध्यान से ज्वाइन कर लेना। लिंक वही वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। सबसे ऊपर मैंने कमेंट सेक्शन में ब्लू कलर के लिंक को पिन किया हुआ है, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, देन उसको ज्वाइन कर लेना है। तो इस प्रोसेस के थ्रू टेलीग्राम के रियल और ओरिजिनल चैनल के साथ जुड़ जाना। तो मिलते हैं फाइनल टीम के टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।